Okay, so first nifty will try to focus कि nifty में क्या हो सकता है। nifty में will go to the hourly time frame, ठीक है। सो आवरली टाइम फ्रेम पे एक चीज याद रखनी है, यहाँ पर resistance है। सो, यहाँ पर ये जो है ये resistance लेवल है 19852 plus yes dots are also there, but यहाँ पर there is no such bearish sign as of now. So until कोई भी बेरिश सिग्नल नहीं आता डेफिनेटली वहाँ पर हम सेल नहीं कर सकते। तो पहले एक बार बेरिश सिग्नल आने दीजिए, बेरिश सिग्नल आता है definitely we can look to sell it over there. अब सेल अगर करना है तो कैसे करना है, तो you can just go to 15 minutes time frame और 5 minutes time frame. You have the dots, correct, dots भी है, डेली एटीआर भी है। सो, इसको अभी इमीडिएट फर्स्ट शॉट में ही मत सेल कीजिए, इसको let it go here, let it basically make a double top over here. यहाँ पर डबल टॉप मतलब फेक ब्रेकआउट इसके ऊपर जाने दीजिए और फिर आप यहाँ पर एक सेल ट्रेड ले सकते हो जो आपको फिर से टारगेट, फर्स्ट टारगेट देगा 19800, मतलब यहाँ से 19850 से 800, और इसके बाद सेकंड टारगेट डेज लो होगा और अगर यहाँ भी सस्टेन नहीं होता फिर नेक्स्ट टारगेट आपको वाईसी का मिलने वाला है। अब यहाँ पर हम चलिए देखते हैं कि, अ, intraday ऑप्शन एनालिसिस क्या बता रहा है हमें। So intraday option analysis basically see strong support is there at 19800। So 19800 का लेवल कौन सा है, तो 19800 का लेवल ये वाला है, 19800, 803 पे प्राइस चल रही है। सो, इस लेवल पे देखिए यहाँ से एक स्विंग भी था, ओके, यहाँ से क्या था, एक स्विंग भी था, तो ये एक स्विंग होके गया। तो अब इसको आने दीजिए, यहाँ अगर सस्टेन करता है, ऐसे साइडवेज जाता है 5 मिनट्स, फिर ब्रेक डाउन करता है, फिर एक सेल ट्रेड लिया जा सकता है। अगर नहीं यहाँ से फिर बाउंस बैक करेगा तो वो सबसे बेस्ट ट्रेड होगा, क्योंकि वहाँ पर बायर ज्यादा फंसेंगे। यहाँ अगर फेक ब्रेकआउट देता है इसलिए हाई के ऊपर और फिर नीचे आता है तो वो एक बेस्ट ट्रेड होगा आपके लिए, लेकिन वो अब नहीं लग रहा है, वो शायद हो सकता है साढ़े बारह एक बजे के आसपास आपको मिल जाए ट्रेड। कंपोनेंट्स देख लेते हैं, कंपोनेंट nifty फिफ्टी के क्या कर रहे हैं, तो रिलायंस एक बार चेक कर लेते हैं। तो रिलायंस भी एस डेफिनेटली एक resistance भी है, ये लेवल जैसे कि आप देख सकते हो ये एक resistance लेवल है। तो यहाँ पर अगर मैं एक बॉक्स ड्रॉ कर दूं, यहाँ पर रेड बॉक्स भी है, तो ये डेफिनेटली वहाँ पर क्या कर रहा है, यहाँ पर ये resistance लेने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर इसको भी डबल टॉप बनाने दीजिए। रिलायंस के बाद इन्फी देख लेते हैं, इन्फी क्या कर रहा है, इन्फी भी यस डेफिनेटली resistance पे, और एक शार्प रन के बाद यहाँ पर अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पर लगभग 1420 से 1520 तक ऑलमोस्ट 100 पॉइंट्स का टारगेट इसने अचीव कर लिया और प्रीवियस resistance के पास है, तो resistance के पास आइडियली यहाँ पर रिवर्सल हमें देखना है। आईटीसी देख लेते हैं, आईटीसी क्या कर रहा है। सो आईटीसी भी देखिए, आईटीसी ऑलमोस्ट यस resistance के पास ही है, तो ये एक स्ट्रॉन्ग resistance जोन है जो आईटीसी को निकालना होगा। ये नहीं निकालता तो डेफिनेटली यहाँ से एक रिवर्सल आने की संभावना है। और ऑलमोस्ट सारे कंपोनेंट ने देखिए double top kind of structure बन गया है, तो यस डेफिनेटली एक अच्छा खासा और आरआर वाला ट्रेड हमें मिल सकता है। और लास्ट टीसीएस देख लेते हैं। सो टीसीएस भी यहाँ पर देखिए ऑलरेडी बेरिश है, टीसीएस कहीं जा ही नहीं रहा है, तो टीसीएस का बे-, कोई संबंध ही नहीं है, टीसीएस साइडवेज में है। सो यहाँ पर अगर ये ऐसा साइडवेज ये अगर ग्रीन बॉक्स को ब्रेक डाउन कर देता है तो एक शार्प फॉल आ सकता है जो हमें फिर से लेके आएगा प्रीवियस डे लो के आसपास, करेक्ट। सो nifty क्लियर है हमारे पास। nifty में हमें क्या करना है, nifty में एक तो डबल टॉप के लिए वेट कीजिए, क्योंकि ये जो स्विंग है ये स्विंग को जब तक निकालेगा नहीं तब तक सेलर्स यहाँ पर एग्रेसिव नहीं हो सकते। सो एक मिनट मैं यहाँ पर ये ड्रॉ करूँ।
सो ये वाला लेवल, ये level is a key important level, all of you need to watch. So this level if broken down, अब ये लेवल भी ऐसे ही नहीं कि ऐसे ही आके ब्रेकआउट कर देगा, ब्रेकडाउन करेगा, यहाँ पर आना चाहिए, वेट करेगा या होल्ड करेगा, थोड़ा सा एक फेक अपसाइड में एक फेक, ये पुल बैक दे देगा और फिर नीचे आके फास्ट में तोड़ेगा। ये कभी भी याद रखिए प्राइस एक्शन ऐसी ही चलती है। ये नहीं होता तो सेकंड ऑप्शन हमारे पास है कि ये आज का डे हाई है जो सुबह का इसने डे हाई लगा दिया है, इसके ऊपर अगर फिर से ये सेकंड टॉप बना देता है, इसके ऊपर फेक ब्रेकआउट देता हो तो ये बेस्ट ट्रेड होगा, क्योंकि ये डॉट्स भी है, डेली एटीआर भी है। तो आइडियली अभी के लिए हम बाइंग मोड में नहीं है, अगर आफ्टरनून में कुछ चेंजेस होते हैं तो डेफिनेटली ग्रुप में इन्फॉर्म किया जाएगा। banknifty देखते हैं, banknifty ऑलरेडी बेरिश है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो 15 मिनट्स टाइम फ्रेम पे एग्जैक्ट रिवर्सल आया है, डॉट से मैक्स पेन लेवल से एक शार्प रिवर्सल यहाँ हमें देखने मिल गया। अब banknifty में एक चीज याद रखिए, यहाँ पर सब पहले resistance था तो ये अब लेवल support का काम करेगा, तो सेल मत कीजिए जाके, अगर यहाँ सेल कर दोगे फंस जाओगे। तो यहाँ पर एक चीज याद रखनी है, ये support का काम करेगा। यहाँ पर intraday ऑप्शन एनालिसिस भी देख लेते हैं। intraday ऑप्शन एनालिसिस क्या बता रहा है, स्ट्रॉन्ग कॉल राइटिंग है अपसाइड में और यहाँ पर एकदम स्मॉल स्मॉल पुट राइटिंग है, तो यहाँ पर सेल करना चाहिए क्या? तो देखिए सेल कभी भी हमें कोई भी लेवल पे करना है तो कभी भी एक चीज याद रखनी है, उस अब ये resistance ये support लेवल है हमने फाइंड आउट कर दिया, करेक्ट, क्योंकि प्रीवियस स्विंग यहाँ से ही मार्केट ने रिवर्स लेके यहाँ पर क्लोजिंग दी थी। अब यहाँ पर market minimum 1 to 1.5 our, एक से डेढ़ घंटा अगर इसी जोन में मार्केट बिता देता और इस रेड कैंडल का हाई नहीं ब्रेक करता, फिर एक शार्प फॉल आ सकता है जो हमें फर्स्ट टारगेट यस्टरडे क्लोज तक लेके जाएगा, सेकंड टारगेट हमारा डेली support के आसपास। और अगर यहाँ से भी फॉल होना स्टार्ट होता है तो एक यस डेफिनेटली डब्ल्यू एस के आसपास आ सकता है। तो कभी भी ऐसे चलती हुई गाड़ी में नहीं चढ़ना चाहिए, वेट करना चाहिए, you wait for your term, market देगा, कोई उसमें ये प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर हम intraday ऑप्शन एनालिसिस देख लिया है, स्ट्रॉन्ग कॉल राइटिंग है। अब यहाँ पर अगर ये नहीं होता, लेट्स से यहाँ साइडवेज जाके नहीं ये नीचे चला जाता, तो और क्या कर सकता है, तो हो सकता है यहाँ पर ही आफ्टरनून में डबल बॉटम बना दे और इसके साथ फेक ब्रेकआउट दे दे और फिर रिवर्स कर दे और यहाँ साइडवेज आ जाए, फिर ऊपर का ट्रेड फिर से हमें डेज आई के आसपास लेके जा सकता है। यस, हम डेफिनेटली अप ट्रेंड में है। प्लस ये चीज याद रखिए कि ये एक स्ट्रॉन्ग support है, यहाँ पर कंसोलिडेशन किया था हमने, तो support में सेल करना है तो मिनिमम 1 आवर 1.5 आवर, एक से डेढ़ घंटे के लिए the price should go sideways over there, immediately don't go and short at the support, right. अब यहाँ पर will just check take a look at the components. So HDFC Bank, yes it is strong but it is at a resistance, तो resistance पे है, तो ये resistance ब्रेकआउट करना चाहिए। ये ब्रेकआउट अगर यहाँ से होता है तो ही एक banknifty में रिवर्सल वहां पर आ सकता है। आईसीआईसीआई बैंक, शायद आईसीआईसीआई बैंक ज्यादा वीक है आज, देखते हैं। आईसीआईसीआई बैंक वीक है, यस, लेकिन आईसीआईसीआई बैंक अपने प्रीवियस support, अब प्रीवियस support यही है बस 950 का, 950 एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है, तो वहां पर एक प्रीवियस support भी, तो हो सकता है यहाँ पर भी ऐसा कुछ साइडवेज जाए फिर ऊपर जाने की कोशिश करे। एक्सिस बैंक देख लेते हैं, एक्सिस बैंक देखिए प्रीवियस support के पास आने की कोशिश कर रहा है, तो ये एक लेवल है, राइट। तो यहाँ पर से रिवर्सल आएगा तो एक अच्छा खासा रिवर्सल के लिए ये भी ये कर देगा। एस बी आई एन देखते हैं, एस बी आई एन थोड़ा सा वीक लग रहा है। एस बी आई एन के पास support 590 का है, तो इसको आने दीजिए 590 के पास। तो एस बी आई के पास support है 590 का, तो इसको आने दीजिए। सो थोड़ा सा मिक्स्ड ये बता, मतलब एक्चुअली देखा जाए तो कंपोनेंट्स एकदम अलग तरीके से चल रहे हैं। H D F C bank bullish है, आईसीआईसीआई बैंक बेरिश है, फिर एक्सिस बैंक अगर आप देखो ऑलमोस्ट support पे आया, तो ये भी कोटक बैंक देखिए बुलिश होने के बाद ये फिर से ये support को टेस्ट आउट करने के लिए है, राइट। सो banknifty में हमारे पास दो ही ऑप्शन है, अब दो ही ऑप्शन करने हैं। एक तो ये इंपॉर्टेंट support के लिए टेस्ट आउट करने के लिए आया है, यहाँ देखिए ये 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 ये, so this were basically the important resistance previously. So ये पहले प्रीवियसली resistance थे 1 2 3 4, अब ये support का काम करेंगे। सो आइडियली डाउन साइड में थोड़ा सा फोकस नहीं भी करोगे तो भी चलेगा। रेदर हम यहाँ पर एक फेक ब्रेकआउट अगर देखें, फेक ब्रेकआउट देने के बाद एक मिनट में चार्ट बड़ा कर देता हूँ। सो ये फेक ब्रेकआउट यहाँ पर कहीं देखे और फिर ये रिकवर करता है, साइडवेज चला जाता है, फिर एक अच्छा ट्रेड हमें अपसाइड के लिए मिल सकता है। और ये ऑलरेडी आप देख सकते हो कि मार्केट ऊपर से नीचे जरूर आए, 700 टू 500, सिर्फ 200 पॉइंट ही गिरा है। अभी लगभग अभी बजे सवा ग्यारह बजे, दो घंटे हुए, लेकिन 200 पॉइंट ही गिरा है। सो मार्केट में सेलिंग प्रेशर इतना नहीं है। सो यहाँ पर बाय ट्रेड भी, सेल ट्रेड तभी देखना है जब डेढ़ दो बजे के आसपास ये इसके ऊपर नहीं जा रहा और फिर इसी जोन में जा रहा है, फिर हम सेल करेंगे, नहीं तो नहीं सेल करेंगे। ये हमारी कंडीशन है, क्राइटेरिया है। नहीं अगर ये यहीं पर फेक ब्रेकआउट दे देता है और फिर ऊपर आता है, फिर हम एक बाय ट्रेड भी ले सकते हैं। Clear? So nifty is very clear. Nifty में डबल टॉप के लिए हम वेट कर सकते हैं, डबल टॉप होता है तो वेरी गुड, नहीं तो ये लेवल ब्रेकआउट 19800 के आसपास ये या सस्टेन होना चाहिए, साइडवेज जाना चाहिए। क्लियर है? banknifty में also here it should go sideways for minimum more than 1 hour, ठीक है। नहीं जाता है तो इट्स फाइन, हम रिवर्सल ट्रेड के लिए प्लान करेंगे, फिर से टारगेट विल बी डेज है 44700। Clear all of you? Any doubts? I hope analysis clear है। आफ्टरनून में देखते हैं, अगर कोई सेटअप होता है तो ग्रुप में पोस्ट कर देते हैं इमेज, नहीं तो फिर से एक लाइव सेशन के लिए वापस मिलते हैं। Correct? Okay great then, thanks a lot. हम करते हैं आफ्टरनून में सेशन करते हैं। या।